नमस्कार दोस्तों, SanKitchen में आपका स्वागत है। लग रहा है ना परफेक्ट हलवाई जैसा gulab jamun. Gulab jamun सभी का फेवरेट है और इसे सभी लोग पसंद भी करते हैं। तो चलिए gulab jamun बनाना शुरू करते हैं। मैं बड़े कटोरी में 200 ग्राम गिट्स ले ली हूँ और आधी कटोरी दूध। गिट्स बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। अब मैं दूध को गिट्स में डाल के अच्छी तरह मैं मिक्स कर लेती हूँ। आप दूध को एक बार में ना डालें, इसे थोड़े थोड़े करके मिला लें। इसे अच्छी तरह मिला लें ताकि gulab jamun बहुत अच्छा बने। इसे आप घर पर ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए दोस्तों, हमारा डो बनकर तैयार है। चाशनी बनाने के लिए मैं लगभग एक कटोरी चीनी को डाल देती हूँ। अब मैं उसी कटोरी से एक कटोरी पानी को डाल देती हूँ। आप अपने अनुसार चीनी की मात्रा को बढ़ा या घटा सकते हैं। अब मैं चाशनी को गैस पर चढ़ा लेती हूँ। इसे अच्छी तरह मिलाते रहें। अब मैं चाशनी में कूटी हुई इलायची को डाल देती हूँ। इलायची डालने से टेस्ट बढ़ जाता है। अब मैं चाशनी में दो चम्मच दूध को डाल देती हूँ। दूध डालने से हमारा चाशनी साफ हो जाता है। अब मैं चम्मच की मदद से चाशनी में जो भी गंदगी है उसे मैं बाहर निकाल लेती हूँ। हमारा चाशनी बनकर तैयार है। अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ। अब मैं डो से छोटे-छोटे gulab jamun को बना लेती हूँ। आप अपने अनुसार किसी भी शेप में बना सकते हैं। मैं इसे छोटा-छोटा शेप में बना रही हूँ क्योंकि चाशनी में डालने के बाद फूल जाएगा। मैं इसी तरह सारे gulab jamun के शेप को बना लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमारा gulab jamun कितना अच्छा लग रहा है। अब मैं इसे छान लेती हूँ। मैं कढ़ाई गर्म कर ली हूँ। अब मैं रिफाइन को डाल देती हूँ। मैं रिफाइन को गर्म कर ली हूँ। अब मैं gulab jamun को डाल देती हूँ। इसे हल्के हाथों से चलाते रहें ताकि हमारा gulab jamun न जले।
ये देखिए दोस्तों, हमारा गुलाब जामुन हल्का सुनहले कलर में हो रहा है। ये देखिए दोस्तों, हमारा गुलाब जामुन कितना अच्छा लग रहा है। हमारा गुलाब जामुन अच्छी तरह पक गया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। इसी तरह मैं सारे गुलाब जामुन को छान लेती हूँ। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी रेसिपी को देखकर अपने घर में गुलाब जामुन ज़रूर बनाएँ और कमेंट बॉक्स में लिखें कि आपका गुलाब जामुन कैसा बना। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। हमारा गुलाब जामुन बन गया है। अब मैं चाशनी में डाल देती हूँ। अब मैं इसे अच्छी तरह मिला लेती हूँ। इसे दो से तीन घंटा तक ढककर छोड़ दें। ये देखिए दोस्तों, हमारा गुलाब जामुन बनकर तैयार है। ये देखिए दोस्तों, हमारा गुलाब जामुन कितना फूला फूला बना है। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।